Hello friends, welcome back to my channel and good morning. ये है वीकेंड का टाइम। मैं सुबह एक्चुअली वीकेंड वाले दिन भी थोड़ा जल्दी उठ जाती हूँ और यहाँ मैं अपनी एक बार चाय पी चुकी हूँ, तो यहाँ थोड़ी सी चाय गिर गई थी और फिर मैंने सोचा कि अभी इसको पूरा क्लीन कर देती हूँ स्लैब को, क्योंकि मुझे अभी यहाँ पे ब्रेकफास्ट बनाना है तो कुछ ना कुछ नीचे गिरता है तो एटलीस्ट आप क्लीन वाले पे आराम से उठा सकते हैं। तो इस वजह से एक बार मैं जब भी खाना बनाती हूँ तो उसको क्लीन ज़रूर कर लेती हूँ, गैस को भी, क्योंकि यहाँ धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा आती है। तो आज मैं बहुत यमी सा है ना ब्रेकफास्ट बनाने वाली हूँ। यमी भी है, थोड़ा हैवी भी है, तो इस वजह से आज काफ़ी टाइम बाद मैं इसे बना रही हूँ। अदरवाइज़ मैं पहले बीच-बीच में काफ़ी बार इसे बना लिया करती थी, ब्रेड से रिलेटेड कुछ भी एक अच्छा सा ब्रेकफास्ट। तो ये मैं बना रही हूँ गार्लिक चीज़ जो है ब्रेड। और ये ना इसमें जो वैसे मैं पर्सनली बोलूँ तो मुझे ये जो है ना लहसुन उतना ज़्यादा पसंद बिल्कुल भी नहीं है, बट जो ब्रेड के ऊपर लगाया जाता है ना, जिस तरह मैं इसको बनाने वाली हूँ उससे ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। कई बार हम लोग जब पिज़्ज़ा ऑर्डर करते हैं तब भी इसको मंगा लेते हैं और ये बहुत अच्छा लगता है, क्रिस्पी बनता है और वही मैं बनाने वाली हूँ ऐसे। और ये बच्चे भी बहुत चाव से खाते हैं क्योंकि इसमें चीज़ भी मैं मिक्स करूँगी तो ये और ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो इसलिए मैं पहले से इधर पूरी तैयारी करके रख रही हूँ। यहाँ अभी जो है मेरे हस्बैंड उठे हैं और मेरा बेटा उठ चुका है, लेकिन अभी मेरी बेटी सो रही है। तो मैंने सोचा कि जब तक मैं अपना जो भी तैयारी है वो मैं धीरे-धीरे कर लेती हूँ और देन उसको उठा के तभी लाऊंगी। और क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है बटर को निकालना, उसको मेल्ट करने में। तो यहाँ देखिए मैं उसको आ गई थी उठाने के लिए और काफ़ी लेट उठे आज सभी लोग आ, मुझे छोड़ के, क्योंकि मैं थोड़ा जल्दी उठ चुकी थी। बट ये था कि है ना, बच्चों का जिस दिन छुट्टी रहती है उस दिन उन्हें उठाने का बिल्कुल मन नहीं होता है। तो बस जब तक वो उठेगी मैंने सोचा कि है ना मैं अपने जो है बिस्तर वगैरह फ़ोल्ड कर देती हूँ, क्योंकि एकदम से वो उठाया है तो बेड से इतनी जल्दी से ना उठेगी नहीं, थोड़ी देर लेटी हुई थी। तो मैंने कहा ठीक है अभी आप जब तक उठ रहे हो मैं तब तक अपना जो है अपने रूम का क्लीन कर लूँ, क्योंकि फिर हमारा टाइम तो जो है सो है, लेकिन जो मेरे यहाँ मेड आती है उनका टाइम फ़िक्स है, वो वीकेंड हो या कोई भी डे हो वो अपने टाइम पर आ जाती हैं। तो मैं सोचती हूँ कि फटाफट हम लोग फ्री हो जाएं इन सब काम से। तो जब तक वो वहाँ से उठेगी तो मैं आ गई थी दूसरे रूम में क्लीन करने के लिए। और यहाँ का जो गद्दा है वो दूसरे कमरे में लगता है, तो इस वजह से इस रूम को भी क्लीन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। बेड बेडशीट वगैरह सब कुछ बिखर जाती है और मेरी बेटी भी जो खेलती है तो वो इसी रूम में अपनी फ्रेंड्स के साथ खेलती है, तो ये थोड़ा सा मैसी हो जाता है। और कई बारी तो इतना ज़्यादा हो जाता है कि और दूसरे रूम से भी ज़्यादा गंदा लगता है। अदरवाइज़ ये पहले बहुत एकदम से ऐसे ही पड़ा रहता था क्लीन, बट अब थोड़ा सा होने लगा है क्योंकि वो दरवाज़ा बंद करके खेलती है विशु की वजह से कि वो डिस्टर्ब ना करे। तो वो उठ के चली गई थी, जब तक वो फ्रेश होगी मैंने सोचा कि ठीक है जब तक मैं अपना रूम इसको क्लीन कर देती हूँ और अगर मैं ब्रेकफास्ट वगैरह बनाऊँगी भी तो ऐसा होगा कि दीदी अपना जो है रूम वगैरह क्लीन कर लेंगी और मैं अपना ब्रेकफास्ट बनाती रहूँगी, तो मुझे बा, बार बार रूम में नहीं आना पड़ेगा। तो बस मैं यहाँ पे अपना वही मॉर्निंग का जो रूटीन रहता है क्लीनिंग का, मैं वही सब कुछ कर रही थी। और यहाँ मेरा जो है बटर मेल्ट नहीं हुआ था तो मैं इसको इस तरीके से माइक्रोवेव में रख के मेल्ट कर रही थी जिससे कि जल्दी हो जाए और मैं अपना ब्रेकफास्ट बना पाऊँ। तो कुछ ही सेकंड में हो गया था। तो इसके अंदर लहसुन मैं मिक्स करूँगी और मैंने ये ब्राउन ब्रेड लिया है। इसमें वैसे वाइट वाली ब्रेड बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, अच्छी लगती है, बट ये आटे की ब्रेड है तो ये खाने के लिए भी अच्छी है। तो इसके अंदर मैं अपने जो है लहसुन मिक्स कर दूँगी और थोड़ा सा जो है अरू के लिए मैं अलग बना के रखूँगी क्योंकि मैं अपनी में थोड़ा सा मिर्च वगैरह ऐड करूँगी और उसकी मैं ऐसा कुछ भी मैं डालने वाली नहीं हूँ। और नमक की इसमें कोई ज़रूरत पड़ती नहीं है क्योंकि ये सॉल्टेड ही होता है बटर जो है। और जो पिज़्ज़ा के ऊपर मसाला डाला जाता है ये वो है, तो मैं थोड़ा सा वो भी मिक्स कर दूँगी। और ये बहुत अच्छा टेस्ट में बहुत अच्छा आ जाता है और बच्चों को भी पसंद आता है, चाहे वो ऐसे लहसुन नहीं खाएंगे बट इसके साथ वो बहुत अच्छे से खा लेंगे। तो दो तरफ मैंने बना लिया है और एक साइड पे जब मैं लगाऊंगी तो मैं उसको सेक लूँगी अच्छे तरीके से, जिससे कि मैं जब अंदर जो चीज़ भरूंगी तो वो सिक जाए। तो देखिए एक तरफ मैंने अपना हम लोगों के लिए भी तैयार कर लिया है, चिली फ्लेक्स वगैरह मैंने इसमें ऐड किए हैं, बहुत कम किए हैं क्योंकि कुछ उसमें अच्छे भी नहीं थे, तो जो मेरे पास मिर्च थी वो मैंने उसमें ऐड की। तो ये मोज़रेला वाला चीज़ है और ये ये मैं यही वाला यूज़ करती हूँ। ये ज़्यादा वेस्ट नहीं जाता, जो घिसते हैं उसमें काफ़ी सारा वेस्ट चला जाता है, तो इस वजह से ये काफ़ी सही रहता है। तो एक साइड पर लगाने के बाद जैसे मैं है ना इसको सेक लूँगी दोनों ब्रेड्स को, जिससे कि अंदर से भी ये थोड़ा सा है ना सिक जाए और क्रिस्पी हो जाए और टेस्ट जो है ऊपर नीचे सब अच्छा सा रहे। इस तरीके के जो ब्रेकफास्ट वगैरह रहते हैं ना, ये वीकेंड वाले दिन ही मैं बनाती हूँ और उसी दिन अच्छा लगता है क्योंकि इसे बड़ा तसल्ली से बनाओ तो अच्छा लगता है। और दिन तो ऐसा रहता है कि उनका लंच वगैरह भी सारा प्रिपेयर करना पड़ता है, तो उतने अच्छे से ब्रेकफास्ट नहीं बन पाता। तो वीकेंड पे मैं बहुत ज़्यादा ऐसा ट्राई करती हूँ कि कुछ स्पेशल बना पाऊँ और काफ़ी टाइम से मैं ये भूल गई थी इसे बनाना भी कि मैं ऐसा कुछ बनाती भी थी। तो एक दिन बस मैंने ऐसे ही ऑनलाइन देखा तो मुझे है ना ये दिखा, तो मुझे ऐसा लगा कि हाँ मैं ये बनाती थी और अभी काफ़ी टाइम से मैंने इसे नहीं बनाया है। तो देखिए मैं इसके तीन पीस कर लूँगी जिससे कि इसको खाने में ये बहुत अच्छा सा इजी सा रहे और बच्चों को भी इस तरीके से पसंद आता है, चीज़ इसमें कम्प्लीटली मेल्ट हो जाता है। तो बस मैं हम सबके लिए बना लूँगी और बच्चों को तो ये एक ही जो जिसके तीन पीस रहते हैं वो ये काफ़ी एक्चुअली हैवी हो जाता है। तो Weekend वाले दिन ऐसा लगता है कुछ हैवी खा लिया जाए, फिर दोपहर में देखेंगे क्या करेंगे। देन उसके बाद बस ये देखिए मेरी किचन का हाल और बहुत बुरा हो जाता है जब भी हम कुछ ऐसी चीज़ें बनाते हैं तो काफ़ी सारी चीज़ें तो मैं उस टाइम पे समेट देती हूँ। तो लिविंग रूम मैंने क्लीन नहीं किया था और आप देख सकते हैं उसकी हालत कितनी ज़्यादा ख़राब है। तो ये आ, मेरे जो हस्बैंड हैं वो बच्चों को लेके अंदर रूम में चले जाते हैं और मैं इधर जो है क्लीनिंग कर लेती हूँ क्योंकि मेरे सोफ़े पे जितना गंद पड़ा रहता है ना शायद वो इतना फ़र्श पर भी नहीं मिलता है। तो सबसे ज़्यादा क्लीनिंग इसकी इम्पॉर्टेंट हो जाती है। तो मैं सारे जो कवर है उनको झाड़ने के बाद अपना जो भी बच्चों ने नीचे टॉयज़ वगैरह बिखेरे हुए हैं उसको हटा लूँगी और सारी डस्टिंग वगैरह मैं कर देती हूँ। और देन उसके बाद मैं आ गई थी किचन में, जब तक मेरा लिविंग रूम का सारा काम हुआ था तो वहाँ दी और झाड़ू लगाएंगी तो मैं जब तक अपना किचन क्लीन कर लूँगी क्योंकि अभी तक बर्तन नहीं हुए हैं। तो मेरी देखिए चाय मैंने दोबारा जो हस्बैंड के लिए चाय बनाई थी तो मुझे फिर उसके बाद पीने का टाइम नहीं मिला। वही है जब घर में काम के लिए आप हेल्पर रखते हैं तो थोड़ा सा टाइम ना ऊपर नीचे हो जाता है, अपने लिए टाइम उतना जल्दी नहीं मिलता है कि सफाई बहुत जल्दी जल्दी करनी पड़ती है। तो क्योंकि मैं सुबह एक बार सफाई कर चुकी थी तो इधर बस मुझे जो पड़ा हुआ था उसी को हटाना था। तो यहाँ मैं चॉपिंग बोर्ड, नाइफ़ ऐसी चीज़ें मैं खुद क्लीन करके रखती हूँ, ये मैं दी के लिए नहीं रखती हूँ। और जो चाय पत्ती वगैरह रहती है वो भी मैं खुद निकाल के रखती हूँ। तो लीजिए मैं आ गई थी अपने बेडरूम में। तो ये है मेरा जो दीवान है, मैं इसको क्लीन कर रही थी। इसके अंदर है ना एक्चुअली ये मैं पंद्रह दिन में एक साइड का बेड का एक साइड का पंद्रह दिन में ज़रूर क्लीन कर लेती हूँ। अदरवाइज़ इसमें क्या सामान पड़ा है क्या नहीं ये है ना हमें पता भी नहीं रहता और हम लोग रखते चले जाते हैं। तो इस वजह से मैंने सोचा क्यों ना आज इसको भी खोल के देख लिया जाए कि इसमें क्या रखा है। तो इसमें बस मेरे जो ब्लैंकेट्स वगैरह हैं वही रखे हैं और एक कार्टन आप देख रहे हैं इसमें बहुत सारी बुक्स पड़ी हैं। तो जब भी मैं इसको पंद्रह दिन में या उससे ज़्यादा भी हो सकता है बट मैं महीने में एक या दो बार ऐसा ट्राई करती हूँ, कोशिश करती हूँ कि मैं दोनों साइड पर मतलब आ, कभी इस साइड का कभी दूसरे साइड का, एक साथ में नहीं बट एक बार मैं करती हूँ। तो बस इसमें से मुझे कुछ-कुछ ऐसी चीज़ें मिली जैसे पिलो कवर्स थे जो पुरानी बेडशीट के रहते हैं तो कुछ मैंने रखे और कुछ अपनी जो मेरी हेल्पर आती है मैंने उनको दिया। क्योंकि धीरे-धीरे हम लोगों के पास ना जो सामान इकट्ठा होता है वो क्या करते हैं हम धीरे-धीरे है ना इसी तरीके से बेड के अंदर डाल देते हैं। क्योंकि मेरे पास तो बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है सामान रखने के लिए, तो मेरे लिए यहाँ पे रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है और कोई जगह नहीं है मेरे पास सामान रखने का।
और एक टाइम पे ये बड़ा खाली रहता था, बट जैसे जैसे फैमिली बढ़ रही है तो सामान भी बढ़ रहे हैं, बच्चों की कुछ चीज़ें रहती हैं जिसे हमें स्टोर करना होता है, ब्लैंकेट्स बढ़ चुके हैं। तो देखिए यहाँ बेड के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें मिली, कुछ रैपर्स, पॉलीथीन वगैरह, तो वो सब मैं हटा दूँगी क्योंकि कई बारी ऐसा होता है कुछ लिया, ये चीज़ें हमें बाद में काम आएंगी करके मैं बेड के अंदर रख देती हूँ। तो इस तरीके से क्या है, मेरा जो घर का सामान है ना बहुत ज़्यादा फालतू इकट्ठा बिल्कुल नहीं होता है। दीवान मैं बिल्कुल ऐसा नहीं रखती हूँ कि इसमें फालतू सामान इकट्ठा होता जाए। कुछ टाइम के लिए मैं डाल ज़रूर देती हूँ इसमें कि मे बी वो आगे काम आ जाए, बट जब मैं महीने में या पंद्रह दिन में एक बार क्लीन करती हूँ ना तो वो चीज़ निकाल लेती हूँ और सोचती हूँ ठीक है अब इसका कोई यूज़ नहीं है तो इसे हटा दिया जाए। तो यहाँ मैंने ब्लैंकेट्स को है ना अच्छे से एक कवर कर दिया है। मेरे पास दरी थी जो यूज़ में नहीं थी तो मैंने उसको कवर कर दिया और कुछ हेलमेट्स थे मेरे पास तो मैं उनको भी रख दूँगी। मेरे पुराने कुछ मैट्स थे मैंने उन्हें निकाला और अरु का जो झूला था टायर वाला उसको भी रखा क्योंकि वो अभी वहाँ नहीं टांगा जा रहा है। और उसके बाद मुझे अरु का हेलमेट भी मिला क्योंकि अब उसके पास साइकिल है तो ये हेलमेट भी यूज़ होगा। तो ये सोचकर मैंने इसे निकाल लिया कि अब उसको चलाना है तो ये बाहर रहेगा तो ठीक रहेगा। तो देखिए क्लीनिंग करने से है ना बहुत सारी चीज़ें सेट हो जाती हैं और इसके अंदर जो भी सामान मेरी अलमीरा के ऊपर पड़ा था ना फालतू का वो भी आ गया। और उसके साथ साथ मुझे अपना बैग मिला जिससे जिसकी मुझे ज़िप ठीक करानी है, वो परफेक्ट ओके था, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं था। तो ये सारे चीज़ें मुझे मिली और कुछ काफ़ी सारे कपड़े जो मैं यूज़ कर सकती हूँ, तो मैंने सोचा कि ठीक है अब यूज़ करने का टाइम है तो उसको यूज़ किया जाए। और मेरे पास कुछ दो गद्दे हैं, जो एक गद्दा इस साइड पे पड़ा हुआ है तो इसको भी मैं पैक करके रख दूँगी क्योंकि अब है ना धूल मिट्टी भी अंदर जाएगी, तो मैं एक बार इसको पूरा सा क्लीन कर दूँगी। और एक बार अगर इस तरीके से क्लीनिंग हो जाए तो देखिए हमारी बहुत सारी चीज़ें है ना ख़राब होने से बच जाती हैं। और दूसरी चीज़ कि आपके घर फालतू सामान कभी इकट्ठा नहीं होता है। एक बार बस नज़र मारना होता है, शायद हमें टाइम निकालने में थोड़ा सा लगता है कि अरे ये तो बहुत बड़ा काम है, बट नहीं, कुछ ही मिनटों में हमारा काम हो जाता है। और इस तरीके से महीने में निकाल लेना, एक बार भी अगर निकाल लेते तो ये भी बहुत बड़ी बात है। तो देखिए मैंने इसको है ना कवर करके रख दूँगी क्योंकि अभी तो किसी का कोई आना करना नहीं है, बीच में सब लोग आए थे तो ये सब गद्दे वगैरह निकाले गए थे, बट अब मैं दोबारा इसको अच्छे से पैक करके रख दूँगी कि जब इंस्टेंट निकालना पड़े तो ऐसा बिल्कुल ना लगे कि इसमें धूल है या ये क्या हमें निकाल के दे दिया है या हम इस पर नहीं सो सकते करके।
तो ये अच्छे से पूरा बेड देखिए सेट हो गया। इसमें बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो आ, मैं टाइम टू टाइम सेट करके रखती रहती हूँ, जिससे कि वो ऐसे पड़े पड़े ख़राब ना हो जाए। तो इसके ऊपर जो धूल मिट्टी आ जाती है वो भी क्लीन हो जाता है। मेरा मैट्रेस भी इस वजह से थोड़ा सा साफ़ रहता है, अदरवाइज़ वो आ, ऐसे ही पड़ा रहना काफ़ी सालों तक। अगर मैं ये सोचूं कि मैं छः महीने में या साल भर में इसको खोल के क्लीन करूँगी तो ये डेफ़िनेटली मेरा पूरा बेड ख़राब हो जाएगा, मैट्रेस ख़राब हो जाएगा। इवन अंदर पड़ा जो सामान है वो सामान हमें पता ही नहीं चलेगा कि वो यूज़ का है भी है या नहीं। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी निकल गई जिनको मैंने यूज़ किया और कुछ मैंने दी को दिया। तो इस चक्कर में ना काफ़ी धोने वाले कपड़े भी काफ़ी निकल आए थे। कुछ ऐसी बेडशीट थी जो मेरी यूज़ हो जाएगी आगे चल के। तो देखिए मैंने यहाँ अपना वीकेंड का ऐसे यूज़ कर लिया और हमेशा कर लेती हूँ। वीकेंड वाले दिन मैं ऐसा कोई काम ज़रूर ले लेती हूँ जो आ, मुझे हस्बैंड की हेल्प चाहिए रहती है जिसमें। देखिए मैं इसको खोलूँगी तो बच्चे आएँगे तो वो बच्चे को पहले इसको पूरा मैट्रेस को हटवाने में मेरी हेल्प किया था और हेल्प करने के बाद फिर वो बच्चे को लेके बाहर चले गए थे क्योंकि काम करने में थोड़ा सा आसानी हो जाए। तो ये थैला भर के देखिए कुछ कपड़े निकले हैं। कपड़े नहीं मीन्स कि कुछ बेडशीट थी और कुछ उनके कवर्स थे जो अभी यूज़ में नहीं थे और जिनका यूज़ मैं थोड़ा किसी और काम में करूँगी। और कुछ एक बैग भी निकला ज़िप वाला जो मेरे यूज़ में आ जाएगा। तो उन कपड़ों को भी मैं वॉश करूँगी और इस चक्कर में ये रहेगा कि जो मेरे को आगे चल के चीज़ें लगानी करनी है तो उसमें काम आ जाएंगी। तो ये सारा काम होने के बाद मैं बच्चों को नहला दूँगी और उसके बाद मैं अपने जो है कपड़े वगैरह फ़ोल्ड करूँगी। तो ये सब काम करते करते थोड़ा सा हो जाता है। मैं अब मिलूँगी आप लोगों से दोपहर के टाइम में। तो ये देखिए थोड़ा दोपहर का सब कुछ लंच होने के बाद है। देन उसके बाद मैंने अपने जो है कपड़े डाले थे। उससे पहले मैंने कुछ कपड़े ऐसे धोए थे और जो फुट मैट रहता है वो भी मुझे दो मिले जो इनका मैं अब यूज़ कर लूँगी। और इस तरीके से मेरी कुछ कुछ चीज़ें हैं जो रूटीन में चलती रहती हैं। तो देखिए अभी सिर्फ एक विशु का खाना बन रहा है और क्योंकि वो नहा के सो जाता है तो वो सुबह जितना ब्रेकफास्ट किया बस उतना ही किया था। और देख सकते हैं बाहर कितनी तेज़ धूप है और यहाँ मेरी बेडशीट वगैरह भी सब कुछ सूख गई थी और ये हटाना अभी मुझे ज़रूरी है क्योंकि मुझे बहुत सारे कपड़े इधर लेने हैं। तो बस ये देखिए बहुत सारे कपड़े इकट्ठे हो चुके हैं और यहाँ तक था मेरा ये vlog. पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए बाय बाय। तो लीजिए मेरा बेटा भी आ गया है और वो वहाँ बैठ के खेलेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।